हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपको अनुलोम विलोम प्राणायाम के बारे में बताया था और आज मैं kapalbhati pranayam के बारे में आपको बताने जा रही हूँ कि किसको करना चाहिए, इस प्राणायाम को कैसे करते हैं और किस किस को ये प्राणायाम नहीं करना चाहिए। पहले मैं बता दूँ kapalbhati pranayam होता क्या है। kapal मीन्स होता है मस्तिष्क, ये हमारे संस्कृत वर्ड से बना हुआ है, और भाति मीन्स होता है शाइनिंग, इल्यूमिनेटिंग, मतलब चमक। हम इसे प्राणायाम ना कहकर एक क्लिनजिंग टेक्निक भी कह सकते हैं कि kapalbhati pranayam जो होता है वो एक क्लिनजिंग की तरह काम करता है। हमारी बॉडी से जितने भी विषाक्त पदार्थ होते हैं, टॉक्सिन्स होते हैं, उनको रिमूव करने का काम करता है। तो इसे हम ज़्यादातर लोग इसे क्लिनजिंग टेक्निक के लिए ही जानते हैं। kapalbhati pranayam अगर आप सुबह सुबह पाँच मिनट के लिए भी कर लें तो आप कई सारी बीमारियों से मुक्त हो सकते हैं। इसे करते कैसे हैं? ये बहुत ही इजी मेथड है इसे करने का। ये हैसल फ्री होता है और आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। इसमें हम सांस लेते हैं और तेज़ी से अपनी सांस को बाहर निकालते हैं। इसे जैसे जो बिगनर्स होते हैं उन्हें बहुत स्पीड में नहीं करना चाहिए। मैं अभी बताती जाऊंगी, जैसे जैसे मैं करूंगी वैसे वैसे मैं आपको एक्सप्लेन करती जाऊंगी। इसके लिए हम वज्रासन या पद्मासन में बैठ सकते हैं। आप जिस तरीके से कंफर्टेबल हो, बिगनर हो तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप किसमें आराम से कोई भी प्राणायाम करें। इस प्रक्रिया को, इस प्राणायाम को हम पद्मासन में या फिर आप वज्रासन में कर सकते हैं। चित्त मुद्रा बना के और हम पहले सांस लेंगे, जो नॉर्मल ब्रीदिंग करते हैं, सांस लेंगे और छोड़ेंगे। इससे क्या होता है कि हमने पहले सांस लिया, ब्रीथ किया और टॉक्सिन्स को जो भी है वो बाहर निकाला। इसको करने के लिए चिन अप, आप बहुत झुके हुए नहीं होने चाहिए, शोल्डर्स स्ट्रेट होने चाहिए, बहुत ज़्यादा यूं नहीं, ऐसे नहीं बैठना है, बैक स्ट्रेट। ये इन सब चीज़ों का आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो आप चित्त मुद्रा में बैठ करके धीरे से सांस लेंगे और फिर जो बिगनर्स हैं वो धीरे धीरे से एक्सहेल करेंगे और जो एडवांस, जो जैसे जो लोग रेगुलर करते हैं उन्हें कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। पहले आप इनहेल करेंगे, आपका जो आप इसे आंखें बंद करके करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इससे हमारा पूरा फोकस हमारे पेट पे, हमारी सांसों पे होता है। जैसे आपको ऐसे सांस को बाहर नहीं निकालना है, आपने सांस लिया और मतलब ना कंधों से इसको मूव करना है, ना ही आपको चेस्ट से निकालना है। आपको अपने स्टमक, मतलब आप जब भी सांस ले रहे हैं तो आपको फील होना चाहिए कि वो पूरा सांस आपके पेट से बाहर आ रहा है। जैसे आपको फील होगा कॉन्ट्रैक्शन, आपको फील होगा कि आप कैसे सांस बाहर निकल रही है। तो इसको हम जो बिगनर्स होते हैं वो एक से दो मिनट में आप उसको प्राणायाम, इस प्राणायाम को करें और five to ten times, ten to fifteen times इसको ग्रेजुअली इंक्रीज़ करना है। पहले हमें बहुत ज़्यादा काउंट्स में नहीं करना है कि हम पहले ही लोगों को देखकर और हम इस तरह से शुरू कर दें, ऐसे नहीं करना है। जो बिगनर्स हैं उन्हें नहीं करना है, जो एडवांस कर रहे हैं वो कर सकते हैं। बिगनर्स में क्या होता है कि हम पहले प्रॉपर सांस लेना और बाहर निकालना ही सीखें तो धीरे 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 हमारा कोर स्ट्रॉन्ग होता है। जैसे ये आपको ऐसे करना है और बेटर होगा कि आप अपनी आंखें बंद करके और पूरी तरीके से ध्यान लगा के इनहेल करें और फिर एक्सहेल करें। और जो भी कोई एडवांस कर रहा है, जैसे प्रॉपर आप पहले आप करते आ रहे हो kapalbhati, तो आप कैसे करोगे, आप एक से दो मिनट में आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम्स आप एक्सहेल करोगे। जैसे इस तरीके से आपको करना है। इसको करने के फ़ायदे क्या होते हैं फ्रेंड्स, इस कपाल मीन्स होता है जैसे मस्तिष्क, ये हमारे मस्तिष्क से जुड़े जैसे साइनसेस, साइनसेस को क्लीन करने का काम करता है। हम जब इसे करते हैं तो जिसका भी पेट टमी बाहर है वो अगर रेगुलर बेसिस पे करता है तो उसकी टमी अंदर हो जाती है। जिसको एसिडिटी या फिर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है वो चीज़ें दूर होती हैं। ये हमारे लंग्स को स्ट्रॉन्ग करता है, हमारे हार्ट के लिए अच्छा होता है। इसे करने से पुराने से पुराने रोग भी चुटकियों में दूर हो जाते हैं। ये हमारे हार्ट मसल्स को टोन करता है और नेज़ल कैविटीज़ को क्लियर करता है। जैसे मैंने अभी बताया कि साइनसेस को क्लीन करने के काम आता है। बिलीव है कि इससे सिक्सटी परसेंट तक अगर हम इसे रेगुलर करते हैं तो इससे सिक्सटी परसेंट तक टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं। क्यों? क्योंकि जब हम इनहेल करते हैं और फिर जब हम एक्सहेल करते हैं तो हम एक बार सांस लिया और फिर हम बार बार एक्सहेल करते हैं। इसका मतलब होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपनी हमारी बॉडी में जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड है उसका हम मैक्सिमम परसेंटेज हम बाहर निकाल देते हैं। इसीलिए हम इसे प्राणायाम से बेटर होता है कि हम इसे क्लिनजिंग टेक्निक कहते हैं। इससे हमारा दिमाग शांत रहता है, हमारी इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होती है। नियमित रूप से करने से हमारे जो आँखों के नीचे काले घेरे होते हैं वो कम होते हैं और हमारे जो पेट के मसल्स होते हैं वो भी स्ट्रांग होते हैं।
और बहुत सारे फ़ायदे हैं kapalbhati करने के। आप एक बार शुरू करेंगे तो आप प्लीज़ मुझे बताएं आप कमेंट सेक्शन में जाके, एक या दो दिन में कोई भी चीज़ क्योर नहीं होती है। इसमें रेगुलरिटी होनी चाहिए, कंटिन्यूटी होनी चाहिए। अगर आप आज करके फिर एक हफ्ते के बाद कर रहे हैं तो आपको कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, कोई भी लाभ नहीं दिखेगा। तो हमेशा हर चीज़ को करने के लिए कंटिन्यूटी होनी चाहिए। आप इसे दो से तीन महीने करके देखें, आप खुद अपनी बॉडी में, आपके पेट में जो भी हमारा पेट बाहर होता है, टमी बाहर होती है, फ्लैप्स होते हैं, वो सब अंदर हो जाएंगे। बहुत सारे लोग होते हैं जो बिना जाने समझे कोई भी योगा शुरू कर देते हैं। तो ये kapalbhati जो योगा है वो किसको नहीं करना चाहिए। सबसे पहले प्रेग्नेंट लेडीज़ इसे बिल्कुल ट्राई ना करें। अगर ट्राई करना चाहते हैं तो अपने योगा इंस्ट्रक्टर नियर बाई जो भी योगा इंस्ट्रक्टर्स हैं उनसे जाके मिलें और पूछें कि क्या मैं कर सकती हूँ या नहीं। बट जो हमारे प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनके लिए बिल्कुल नहीं होता है। अगर आपका बीपी शूटअप है वो लोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि हम इसमें क्या करते हैं, इनहेल करके हम सांसों को रोककर और फिर एक्सहेल करना शुरू करते हैं। ये हमारे बीपी को और बढ़ा सकता है। या फिर हार्ट प्रॉब्लम है या फिर हार्ट की सर्जरी हुई है, वो लोग बिल्कुल ना करें। जिसके भी हर्निया हुआ है वो ये प्राणायाम ना करें। पेट में कोई प्रॉब्लम है, लिवर किडनी में कोई प्रॉब्लम है, जॉन्डिस हो रखा है, तो आप प्लीज़ बिल्कुल ट्राई ना करें। हमेशा ऐसे टाइम पे आप पहले अपने योगा इंस्ट्रक्टर से मिलें और पूछें, क्योंकि उसको फिर हम थोड़ा सा मॉडिफाई करके हम वो योगा करवाते हैं। आपको अगर कोई अल्सर है पेट में या कोई ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी है तो वो लोग प्लीज़ ऐसे योगासन करने के पहले ज़रूर आप जाके किसी भी योगा इंस्ट्रक्टर से मिलें। सो फ्रेंड्स, ये छोटा सा kapalbhati आप डेली अगर फाइव मिनट्स अपने रूटीन में शामिल करते हैं, बिलीव मी आप बहुत सारी बीमारियों से मुक्त हो जाएंगे। आपके ब्रीदिंग में सुधार होगा, आपके लंग्स स्ट्रांग होंगे, बट उसमें कंटिन्यूटी होना चाहिए। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे अपडेट करें। नेक्स्ट सैटरडे फिर मैं एक और योगासन लेकर आपके सामने ज़रूर आऊँगी। तब तक के लिए नमस्कार।